कुछ टीनेजर्स एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंट करने के लिए स्कूल छोड़कर एक अंडरग्राउंड बंकर में चली जाते हैं कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब यहां से निकल नहीं पा रहे थे इसी सिच्चेशन में आदमी का सच्चा रूप सामने आता है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको दहोल यह 2001 की एक थ्रिलर मिस्ट्री होलिवड मुवी एक्स्पेंट करने वाला हूँ यह स्टोरी हमें अलग-अलग पॉंट आफ व्यू से पता चलेगी जो इससे बहुत ही इंट्रेस्टिंग बनाता है तो अंदर किस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आप कोई वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बिना किस देरी के expansion स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम एक लड़की को जखमी हालत में स्कूल में आता हुआ देख सकते है वो आकर उसने पुलिस को कॉल किया और हल्प मांगी इस लड़की का नाम था लीज और लीज के साथ और तीन लड़की गायब थे अब लीज मिल चुके है तो एक बड़ी न्यूस बन जाती है उसके साथ जो भी हुआ था इस सवज़े से बहुत ही डिस्टब थी तो उसे मिलने के लिए एक डॉक्टर आती है इस सब के गायब होने के वीचे राज गया था इसे जानने के लिए डॉक्टर लीज से क्वेशन्स पुछती है लीज कहती है हमारे स्कूल में अगर आप पॉपिलर हो तभी आप एक्जिस्ट करते हो बाकी लोग तो एक्जिस्ट ही नहीं करते लीज पॉपिलर नहीं थी तो उसे कोई भी नोटिस नहीं करता था फुटबॉल टीम में एक लड़का था जिसका नाम था माइक वो बहुत यहंसम था तो स्कूल की सब लड़का उस पर बहुत मरती थी अभी अभी स्कूल में सब को पता चला था यह माइक और उसके गल्फरेंड का ब्रेकप हो गया तो सब लड़का इसके लिए बहुत ही एक्साइडेड थी लीज को भी माइक बहुत पसंद था वो हमेशा उसे देखने के लिए आया करती थी ब्रेकप के बाद जब लीज उसे देख रही थी तो मार्टिन कहता है कि वो तुमसे कभी भी प्यार नहीं करेगा एक्चल में मार्टिन और लीज यह बहुत सालों से फ्रेंड्स है मार्टिन लीज को बहुत पसंद करता है यह बात उसने बता भी दी थी पर लीज उसे सिर्फ as a friend समझती है नेकसिन में हम देखते है माइक अपने फ्रेंड जॉफ के साथ था माइक को जीरफ करने के लिए जॉफ ने का कि हमें vacation पर जाना चाहिए अगर वो अपने इस girlfriend से दूर रहेगा तो शायद वो वापस आ जाएगी यह आईड़ा माइक को भी अच्छा लगा नेकसिन में हम देखते है कि माइक की girlfriend के जीस तरीके से Harris थे उसी तरीके से Harris लीस को भी बनाने थे पस सब कुछ गड़बड हो गई थी यह बहुत जादा खराब हो जाते है तो help मागने के लिए और Francis के पास आई Francis school की बहुत ही popular लड़की थी Francis ने लीस को help तो कर दी परोगें थी है तुम्हें जो सब कर रही हो इससे माइक को कुछ भी फरक नहीं पड़ेगा वेजा रिलीस को बहुत बुरा लगा वो अपने friend Martin के पास आई सारी अपने problems बताती है वो जाहती थी कि कभी ना कभी तो माइक उसे notice करे मार्टिन उसकी हलत देखकर उसे help करने के लिए मान जाता है प्रिवियस सीन में हमने देखा था कि माइक और जौफ कही वेकेशन पर जाना चाहते थे पर उनके parents उन्हें allow नहीं करेंगे अगर किसी वेसे उनके parents को और school को भी पता ना चले माइक और जौफ के group में Francis भी थी मार्टिन ने इन सबसे बात की कहा कि मैं तुम्हें help कर सकता हो पर तुम्हारे साथ तुम्हें और एक लड़की को लेकर जाना पड़ेगा वो थी लीज इनका plan था कि जब आपकेशन पर होंगे तो माइक और लीज एक साथ time मार्टिन उन्हें बन करकर दो दिन बाद लेने के लिए आएगा पहले तो फ्रांसिस और माइक को यहां अंदर जाने के लिए डर लग रहा था पर जौफ बहुत एक साइड़ेड होकर अंदर चला जाता है तो उसके पीचे पीचे इस सब चले गए अंदर जाकर इन्होंने लाइट्स वगरा लगए इन्हें जगा बहुत पसंद आई यहाँ पर एक गेमस कहलते हैं बेड लगाते हैं खाने का कुछ सामान निकालते हैं जौफ देखता है कि माइक ने खाने के लिए कुछ भी लाया नहीं है इस वज़े से उस पर गुसा था लिज कहती कि मैंने बहुत सारा खाना लाया हुआ है वो मुझ में इसे खा सकता है इस बात की वज़े से अब लिज और माइक फ्रेंड्स बन गए थे रात में इस सब मिलकर एक दूसरे को होरर स्टोरी सुना रहे थे जौफ ने मज़ाग में कहा कि अगर मार्टिन हमें दो दिनों बात लेने के लिए नहीं आया तो यह बहुत ही बड़ी होरर स्टोरी बन जाएगी यह बात सुनकर फ्रांसेस उस पर बहुत ही गुस्ता हो जाती है कहती है इस तरीके की बाते हमें नहीं करनी चाहिए अब इसके बात दो दिन बीट गए थे सब मिलकर मार्टिन का वेट करते है पर वो यहाँ बहुचता ही नहीं फ्रांसेस इस बात पर और भी गुस्ता होगी कहती है तुमने अगर ऐसा बोला नहीं होता तो इस सब होता नहीं माइक सब को समालने की कोशिश करता है कहता है कि शायद मार्टिन ट्राफिक में होगा थोड़ी दिर में ओ आ जाएगा पर मार्टिन आया ही नहीं सबने फिर उपर जाकर दोर को खोलने की बहुत कोशिश किये पर ये बॉम शेल्टर है इसके दोर कोई भी उपर नहीं कर सकता ये डिसकस करते है कि आप सब लोग को पता चल गया होगा कि ये स्कूल में नहीं है ये दो दिनों से गायप थे तो वर्ल्ड में कही भी जा सकते है तो इस वज़े से नहीं कोई भी ढूडने के लिए यहाँ पर नहीं आएगा फ्रांसिस इन सब चीजों से बहुत डर गई थी अब नेक्सिन में हम फिर से प्रेजेंट देखते है सब पुलिस मिलकर मार्टिन को ढूडने की कोशिश कर रहे थे एक्च्वल में हुआ क्या था अब तक किसी को भी पता नहीं है अगले दिन डॉक्टर फिर से लीज से मिलने के लिए पूछती है कि आगे क्या हुआ था एलीज ने कहा कि एक दिन जब मैं सोई हुई थी तब उपर से मैंने बंकर से शाड़ो आती हुई देखी उसे लग रहा था कि मार्टिन उस पर नज़र रख रहा है उसे लग रहा था कि उसने मार्टिन को रिजेक्ट कर दिया शायद इसी वज़े से बदला लेने के लिए उसने सब को बन कर दिया इन सारी चीज़ों के बारे मैं उसने मार्टिन चाहता है कि हम दोनों में जगड़ा हो जाए वो शायद मुझे दिखाना चाहता है कि मैं और तुम शायद कभी भी एक साथ नहीं रह सकते है माइक बंडर करता है कि अगर ऐसी बात है तो मार्टिन को कैसे बता चलेगा कि हम दोनों में जगड़ा हो रहा है हम दोने एक साथ रह नहीं सकते है इस बात पर हो सोचने लगके तब इस सारी रूम चेक करते है उन्हें एक जगा पर मार्टिन लगा हुआ मिला वो समझ गए कि इनकी सारी बाते मार्टिन सुन रहा है इन्होंने फिर डिसाइड किया कि नाटक करेंगे ऐसा दिखाएंगे कि लीज और माइक में छगड़ा हो रहा है इससे मार्टिन सैटिस्वाइड हो जाएगा और इन्हें बाहर निकालेगा इस प्लान में उन्होंने सब लोगों को शामिल कर लिया सब लोग मिलकर माइक्रोफोन के पास आकर लीज कोई ब्लेम करते है कि मार्टिन उसका फ्रेंड है और इसी वज़े से सब लोग यहाँ पर फसे हुए है इनके सब करने के बाद अगले दिन मार्टिन ने उपर का डोर खोल दिया अब तक कि सारी स्टोरी लीज बता रही थी डॉक्टर उस पर थोड़ा सा भी बिलीव नहीं करती क्योंकि उसके सारे फ्रेंड्स होआ से नहीं निकले उस बंकर की रियालिटी कुछ अलग ही थी लीज को जादा लोड़ना है तो इस वज़े से डॉक्टर उसे प्रेशराइज नहीं करती तो उन्हें एक सिन में देखते हैं कि मार्टिन को पुलिस ने ढून लिया था जिस दिन सब लोग को उसने बंकर में बन किया उस दिन वो कहा था इसके बारे में उसे पूछा जाता है मार्टिन के बास उसके पूरे डे का रूटीन था पुलिस उस वर बिलियू नहीं करते हैं कहते हैं कि लीज कुछ और बता रही है मार्टिन ने कहा कि लीज मुझे हमेशा से हेट करती है वो स्कूल की पॉपिलर लड़की है तो उसे लगता है कि उसके सामने कोई भी मैटर नहीं करता ये बात लीज की स्टोरी से जरा अलग थी अब हमें रियालिटी दिखाये जाती है एक्चूल में फ्रांसेस और लीज ये दोने एक दुसरी की पहले से बहुत अच्छी फ्रेंड्स थी जैसे लीज नहीं बताया था कि उसे कोई भी नोटिस नहीं करता था ऐसी बात नहीं थी वो स्कूल की बहुत ही पॉपिलर लड़की है जब लीज को पता चला कि माइक का ब्रेकव हो चुका है तो अंटरग्राउंड बंकर में जाने का प्लान भी उसी का था ये सारा प्लान उसने फ्रांसेस को बताया फ्रांसेस जॉफ की फ्रेंड थी तो इस वज़े से जॉफ की मदद लेकर उन्होंने माइक को भी अपने साथ आने के लिए मना लिया पुलिस मार्टिन से सब कुछ क्वेशन में गरा करते हैं पर उसके खिलाफ उनके बास कोई भी सबूत नहीं था तो उसे जाने देना पड़ता है मार्टिन के खिलाफ उन्हें कुछ ना कुछ तो सबुच जाई है तो इस वज़े से लीज के बास डॉक्टर मिलने के लिए आई वो लीज से बुशती है कि ऐसा कुछ ना कुछ तो चीज होगी जिसमें तो मैं मार्टिन के बारे में लिखा होगा इस incident से हमें मार्टिन को link करना पड़ेगा लीज बुचते कि आप ये सब बाते क्यों कर रहे हो क्या मार्टिन को छोड़ दिया जाएगा डॉक्टर नों से सच बता दिया लीज इस बात से बहुत ही डिस्टब हो गए कहती कि शायद अब मार्टिन मुझे मारने के लिए आएगा वो ऐसे गुस्से में यहां से चली जाती है अब हमें फिर से reality में क्या हुआ था ये दिखाये जाता है सब मिलकर बंकर में तो गए थे पर इनने बाहर निकलने के लिए मार्टिन की जरुवत नहीं थी ये खुद अंदर से बाहर आ सकते थे अंदर जाने के बाद इनकी पार्टी स्टार्ट हो गई थी सब मिलकर ड्रंक हो जाते है जेव को फ्रांसेस के साथ इंटिमेट होना था पर माइक को भी वो बहुत ही पसंद थी ये दोनों मिलकर फ्रांसेस के बहुत ही करीब आने लग गए थे ये बाद लिज को पसंद नहीं आई और वो जोर से माइक को मार दिया इस वज़े से इन्होंने अपना प्लान कैंसल कर दिया राद में जब माइक का ध्यान नहीं था तो जौफ और फ्रांसेस से दोनों इंटिमेट हो जाते है माइक को जब ये बात पता चली तो इससे वो गुसा हो गया कहता है कि अब में यहां नहीं रहना जाता सब मिलकर उसे रोगने की बहुत कोशिश करते पर माइक मानने नहीं वाला था लिज ने कहा कि अगर माइक जाने वाला है तो वो भी उसके साथ जाएगी तो वो भी रेडी होगे वो उपर जाकर दोर ओपन करने की कोशिश करती है पर ये दोर ओपन ही नहीं होता सब लोगों ने मिलकर बहुत कोशिश किये पर कुछ भी हो नहीं बाता अजौफ पुछता है कि लास्ट टाइम कोन आया था और ये लीजी थी तो उस पर वो बहुत ज़ादा गुस्सा हो जाता है सब मिलकर उसे ब्लेम करने लग गे थे तो वहां से लीजी दूर चली गी अब फिर से हम प्रेज़र्ट देखते है लीजी अपने घर पर थी उसे ढूंटे-ढूंटे मार्टिन उसके घर पर पहुँच जाता है वो डर कर भागने लग गी बहुत दूर नदी के पास मार्टिन उसे ढूंडी लेता है वो उसे पुछता है कि तुमने मुझे क्यों ब्लेम किया सारे पुलिस मेरे पीछे पढ़ गया है लीज कहती कि हमारे किलाफ किसी के पास भी प्रूफ नहीं है तुम जादा वरी मत करो इसके बाद लीज घर पर आ गई थी और वो बहुत रो रही थी उसे मिलने के लिए डॉक्टर वहाँ पर पहुच दिया डॉक्टर ने कहा कि मैं तुम्हें हेल्प करना चाहती हो पर इसके लिए तुम्हें मुझे सब को सच-सच बताना पड़ेगा लीज कहती कि मुझे फिर से बंकर मिलेकर चलो मुझे थोड़ी थोड़ी चीज़े याद आ रही है लीज ने डॉक्टर से कहा कि वहाँ से मैं माईक को इस तरीके से जाने नहीं दे सकती थी वो जब पहले उपर गए तो उसने बंकर को लॉक कर दिया था एक्चुल में उसके पास इस बंकर की चावी थी अब इसके बाद कुछ दिन बीट गए थे इनके बास खाना और पानी ये दोनों चीज़े खतम हो चुकी थी जो आफ सब को बताता है ये स्लोली स्लोली हमें हेड़ेक आने लग जाएगा हमें चलने घुमने में भी तकलीफ होके अगर हमें कुछ भी नहीं मिलता तो थोड़े दिनों में हमारी डेट भी हो सकती है ये सारी चीज़े सुनने के बाद लीज खुद ही नाटक करने लगे खुद रोने लग जाती है माईक आकर उसे सहारा देता है तो उसे बहुत अच्छा लगा अब एक दूसरे के करीव आने लग गए थे तो एक दिन माईक और लीज इंटिमेट हो जाते है अचनक से फ्रांसिस की तबियत भी बहुत खराब होने लग गई थी पर इस बात से लीज को कुछ भी फरक नहीं पड़ता वो माईक के साथ यहाँ पर बहुत खुश थी है तो फ्रांसिस बिमार है इस वज़े से यहाँ से वो निकलना नहीं जाती उसे जितना टाइम मिल पा है उतना टाइम वो माईक के साथ स्पेंट करना चाती है एक राद लीज नीन से जग गए वो फ्रांसिस को ढूनने की कोशिश करती है पर उसे कहीं भी नहीं मिलती उसने जाकर देखा तो खुन की उल्टिया करकर फ्रांसिस की डेथ हो चुकी थी लीज बहुत जोर से चिलाए चौफ को जब पता चला तो लीज को यो ब्लेम करता है माइक ने इन दोनों को समाल लिया और इनके बास पीने का पानी बहुत ही कम था खाने के लिए तो कुछ भी नहीं था सब की हालत बहुत ही ज़ादा खराब होने लग गई थी लीज रियलाइस करती है कि माइक और उसका बॉर्ण अब बहुत ही स्ट्रॉंग है अब ही यहां से निकल सकते है माइक को वो सब बात अब बताने वाली थी उसे वो पता रही थी कि उसके पास चावी है तब याजानक से माइक ने जौफ को सोडा की बॉटल ओपन करते सुना जौफ के पास यह बॉटल थी और वो सबसे छुपा रहा था इस बात से माइक बहुत जादा गुस्सा हो जाता है अपने भुक की वज़े से उसने अपने माइन का कंट्रोल लूज कर दिया था वो मार मार कर जौफ को मार डालता है अभी-अभी लीज उसे जो भी पता रही थी इस पर उसका थोड़ा भी ध्यान नहीं था ये मर्डर करने के बाद वो और भी जादा डिस्टरब हो गया सारी चीज़े देखकर लीज को बहुत बुरा लग रहा था वो भी अभी जीना नहीं चाहती थी वो माइक से कहती है कि हम दोनों यही पर सुसाइड कर लेते है पर माइक ने कहा कि हम इतने दिनों तक जिन्दा रहे हैं कोई ना कोई हमें ढूंड लेगा हमें डट कर इस मुसीबत का सामना करना चाहिए अब इसके बाद माइक जब सो रहा था तो लीज उपर जाकर इस बंकर को खोल लेती है माइक की नीन खुलने के बाद हो देखता है तो लीज से पूछता है तुमने ये सब किया कैसे है लीज कहा थी कि मेरे बास हमेशा से चावी थी मैं तुमसे प्यार करती हो और तुमारे साथ टाइम स्पेंट करना चाहती थी माइक उस पार बहुत जादा गुस्ता हो गया वो गहता है कि तुमारी वज़े से मुझे मेरे फ्रेंड को मारना पड़ा ये गुसे-गुसे में उपर आ रहा था तो भी सीडी तूट जाती है तूट कर माइक के पेट में घुस गए और वही पर उसकी डेट हो गए ये सारी चीज़े लीज ने डॉक्टर को बता दिये और ये सच भी थी क्योंकि डॉक्टर को सबकी डेट बॉडिज मिली थी अब डॉक्टर लीज से कहती है तुम्हें सारी चीज़े पुलिस को बतानी पड़ेगी एक स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा लीज कहती कि मैं ऐसा क्यों करूंगी ये सिर्फ एक एक एकसेरेंट था इसमें मेरी कोई भी जादा गलती नहीं है डॉक्टर ने कहा कि तुम्हें तो स्टेटमेंट देना ही पड़ेगा क्योंकि मार्टिन ये सब चीज़े कन्फरम कर सकता है लीज इस पर ज़रा सोचती है तो मैं पता चलता है नदी के पास लीज ने मार्टिन को मार डाला था यहाँ पर पुलिस पोच गए और उन्हें लगता है कि इस सब मार्टिन नहीं किया था क्योंकि मार्टिन के कपड़ों में उन्हें चावी मिली थी ये लीज ने उसे मारने के पहले डाल दी थी अब रियालिटी में जो हुआ था इसके बारे में सिर्फ लीज और डॉक्टर को बता है पर डॉक्टर इसे प्रूव नहीं कर सकती पहले लीज ने पुलीस को जो स्टोरी बैदाई थी इसे ही वो सच मान लेते हैं और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है इस मूवी में प्यार एक अपसेशन में बदल जाता है लीज का सब कुछ गलत करने के बाद भी उसे लग रहा था कि प्यार की वज़े से सब वर्थी रिठ है एक बहुत ये डार्क एंडिंग के साथ ये मूवी एंड होती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा ये बहुत सारी मूवी लेका रात रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुई के साथ तब तक लिए धैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे